Congress party के अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा कि राफेल सौदे की जांच चुनावों के बाद दोबारा आयोजित की जाएगी और चौकीदार को जेल होगी। यह दावा करते हुए कि रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर को पता था कि राफेल सौदे में भ्रष्टाचार है, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने यह भी कहा कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो सौदे की दोबारा जांच की जाएगी। गांधी ने एक रैली को संबोधित करते हुए ये भी आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लड़ाकू जेट खरीदने वाले सौदे को बदल दिया, जिसके चलते उसकी कीमत बढ़ गई।
अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे, जनता देखती रह गई। पांच साल बाद पता लगा भैया नारा बदल गया, चौकीदार चोर। और छोटी चोरी नहीं की, मैं आपको बता रहा हूं, चुनाव के बाद इंक्वायरी होगी, चुनाव के बाद इंक्वायरी होगी, जेल में दूसरा चौकीदार होगा, जेल के बाहर दूसरे चौकीदार होते हैं।
राहुल गांधी ने यह भी कहा कि न्याय योजना गरीबी पर कांग्रेस द्वारा की गई एक सर्जिकल स्ट्राइक है। सभी भारतीयों को हर महीने कम से कम बारह हजार रुपए मिलने चाहिए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार को इस योजना के लिए पर्याप्त धनराशि प्रदान की जाएगी। उन्होंने मोदी के साथ भ्रष्टाचार, अर्थव्यवस्था और राष्ट्रीय सुरक्षा पर पंद्रह मिनट की खुली बहस में हिस्सा लेने की अपनी चुनौती भी दोहराई।